कम पीना है यह कुछ इसके बेसिक कारण है और साथ में जोते सी यह कहता है कि आपका चंद्र अगर कम जोर है या चंद्र किसी चीज से तूसित है किसी अनिगरे से तो यह आपको डेफिनेटली होगी लेकिन दोस्तों इसको दूर किया जा सकता है साथी इस्था ही तोर पर पारी में डाल देना है और उसके बाद उस पारी से नहा लेना है निश्चत तीन दिन के अंदर अंदर आपकी जो बन्मू की समस्या है वो खतब हो जाएगी इसको कुछ दिन प्रियोग करते रहें आपको इसको प्रियोग करना रहना होगा कम से कम चार पांच महीने में दो प्ते आपको सुबह सुबह दो पते खाली पेट खाले दे अच्छे से चबा चबा के दोस्तों इस प्रियोग को आपको हफ्ते भर करना है हफ्ते भर के बाद आपके सरीर से बदमूरी खुद्बू आने लगेगी और यगिनमारी आपका जितना पसीना निकलेगा उतरी आप 6-7 दिल लगातार का है सुबह सुबह ताजे पते एकदब दर्म बुलाइं टैप के पते देखकर उनको अच्छे से चबा के आप खाले इसके एक घंडे पहले और बाद तक कुछ ना खाए ना पिए उसके बाद आप खा पी लें दोस्तों इस प्रियोग को करके देख कि आप आश्चार करेंगे आपके सरीर से इतनी बढ़िया सुगन दाने लगेगी बगर किसी और चीज़ के बदमू का दावू निसान मिट जायागा बलकि सरीर से सुगन दाने लगेगी आपको कभी डियोडेंट की जिरुवत नहीं पड़ेगी अगर आप बेल के पते साल में हपते दस दिन भी खा लेते हैं तो दोस्तों ये एक स्थाई लाज है आप स्थाई तोर पर पसीने की बदमू से मुख्त हो जाएंगे डेफिनिटली तो दोस्तों इसके अलावा भी कई सारे तरीके हैं जैसे गुलाब जल उसका भी आप प्रियोग कर सकते हैं लेकिन य इस्थाई लाज दीए इस्थाई लाज बेल के पत्ते अगर आपको परवरेटली समस्या से मुख्त होना है तो बेल के पत्ते का यूज़ करें और इससे अवेसा के लिए मुख्ती का है अगर फोरी तोर पर ततकाले कराहत चाहिए तो